नमस्कार आप देख रहे हैं Mobile News 24 मैं हूँ नीरज कुमार वक्त हो गया है दिन भर के बड़ी ख़वरों की भारतिय अंतरिक्ष अनुसंधान के लिए अमेर्की एलन मस्त की कमपनी Space X ने भारत सरकार से मांगा लाइसेंस और भी कमपनियां हैं इंटरेस्टेड अंतरराष्टिय बॉर्डर के नजदीक भारत बना रहा है नया एरबेस गुजडात में PM मोदी ने किया असला न्यास पाकिस्तान को मिलेगा करारा जबाब मलिकार जुन खरगे बने कॉंग्रेस के नए अध्यक्ष ससी थरूर ने दीवधाई राहूल गांधी बोले अध्यक्ष जो जिम्मेदारी देंगे उसे निभाऊंगा कॉंग्रेस कारियाले पर मना जश्न का माहौल गुजडात में डिफेंस एक्सपो का पियम मोदी ने किया उध्गाटन साथे मिसन स्कूल आफ एक्सेलेंस के सुभारम में पियम मोदी बोले सिक्षा पटनाली को अगले अस्तर पर ले जाएगा 5G 15,670 करोर की अन्य पर्योजनाव का भी किया सिलान्यास नेपाल की राजधानी काटमांडू में भूकम्प के जटके महसूस किये गए जिसकी तिवरता 5.1 मापी गई सुप्रेम कोट ने मुखतार अनसारी के विदायक वेटे अब्बास अनसारी के गिरफतारी पर रोग लगा दी आम्स एक्ट मामले में अब्बास अनसारी को मिली राहत सब ही नए राष्टिये राजमार्गों पर बनाये जाएंगे हैलिपैड तुड्यन मंत्री जोतिरादित्य सिंधिया ने की गोशना आज फिर रामनगरी आयोध्या पहुंचे सीम योगी आदित्यनाथ दिपोट सब की तयारियों का लिया जाए जा पियम मोदी भी होंगे सामिल बिहार के कई जिलों में आज भुकम के जटके महसूस किये गए जिसकी तिवर्ता 5.1 मापी गई दिल्ली में दिपावली पर वायू पर्दूसन से निपटने के लिए रन्नित तयार की गई जहां प्रियावरन मंत्री गोपाल राय ने कहा कि प्राजधानी में पठाके फोरने वाले और खरीदने वाले पर 200 रुपे का जुर्माना और 6 महने की सजा हो सकती है सिद्धू मुसेवाला मडर केस का आरोपी दीपक टीनू राजधान से किया गया ग्रफतार पंजाब पुलिस की हिरासत से हुआ था फरार हर्याना के ग्रेह मंत्री अनिल विज ने अंबाला नगर परिसद में मारा छापा तो पता चला कि पिछले दो वरसों से एस्ट्रीट लाइट को लेकर टेंडर जारी करने पर परतिबंद है इस कारण कालोनी के लोग अंधेरे में रहने को बेवस हैं दिपावली से पहले 21 अक्टूबर को केदारनाथ का छठा दोरा और बदरीनाथ में दूसरी बार पधारेंगे पियम मोदी साथ ही भारत के अंतिम गाउं चीन के बॉर्डर पर माना में भी कारकरंप में भाग लेंगे जारखंड के सियम हेमन सारेन ने आज चत्रा में 324 करोर की योजना का सिलान्यास किया हिमाचल परदेश के सियम जैराम ठाकुट ने कुल देवता का आसिरवाद लेकर भरा परचा जनता से बोले सराज की जिम्मेदारी आप पर है जम्मो कस्मिर में आतंगवादियों की बरी साजिस को सुरक्षा एजन्सियों ने किया नकाम हंदवारा लंगेट में लगाई गई IED समय रहते किया गया निस्क्री है बंगाल में मवेसी तसकरी मामले में CVI ने अनुबरत मंडल के करीबी करीम खांसे की पूश्ताच राजथान के जोधपूर में ब्रष्टाचार निरोधक व्यूरों ने दो राजस्व अधिकारी को 25.31 लाख रुपए रिस्वत लेते ग्रफतार किया कमल गट्टा अर्थात कमल के बीज और कमल की डंडी का सेवन सेहत के लिए काफी फायदेमंद सावित होता है इसमें आयरन, प्रोटीन, मैगनिसियम, पोटेशियम और विटमिन B6 जैसे आवसक पोसक प्रत्व पाये जाते हैं जो सेहत के लिए काफी फायदेमंद है मैकनिसियम की मौझूदगी की वजह से कमल गट्टा डाविटीज में फायदेमंद होता है और इसके सेवन से बरते हुए सुगर को कंट्रोल किया जा सकता है साथ ही पोटेशियम की मौझूदगी के कारण उच्चे रक्त चाप यानी BP में भी ये लावदायक होता है इसलिए इसका सेवन जरूर करना चाहिए बैंक आप बरोदा में IT प्रोफेशनल के साथ पदों पर भरती निकली है उमिद्वार अधिकारिक वेबसाइट बैंक आप बरोदा डाट इन पर केरियर सेक्शन के लिंक को क्लिक कर आविदन कर सकते है तो ये थी दिन भर की बड़ी खबरें ऐसे ही खबरों से अपडेट रहने के लिए चैनल को सब्सकाइब किजे नोटिफकेशन बेल को दवाईए वीडियो को लाइक किजे और ज्यादा ज्यादा सेयर किजे ताकि देश और दुनिया के तमाम खबरों से आप और आपके जानने वाले रह सकें अपडेट